Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
एक बार बुद्ध से पूछा कि इस दुनिया में कोई व्यक्ति है जिसकी निंदा ना होती हो, जिसकी बुराई ना होती हो, जिसकी आलोचना ना होती हो? तो बुद्ध ने जवाब दिया कि इस दुनिया में कोई भी निंदा से, कोई भी आल-, आलोचना से, क्रिटिक्स से कोई भी परे नहीं है, यहां तक कि मैं भी नहीं हूं। यानी बुद्ध अपने लिए भी कहते हैं कि मैं भी निंदा से परे नहीं हूं। निंदा अगर किसी की होती है या कोई बात होती है और उसका असर और उसकी प्रतिक्रिया अगर आ जाती है तो इसका मतलब है कि प्रतिक्रिया देने वाला अभी कच्चा है, वो संघ में पूरी तरह से पका नहीं है। क्योंकि क्रियाएं बहुत सारी होंगी, मगर संघ में पका हुआ व्यक्ति कहाँ प्रतिक्रिया करता है, कहाँ नहीं करता है, उससे पता चलता है कि वो संघ में कितना पका हुआ है और अभी वो संघ में या समाज में जाने के लायक कितना तैयार हुआ है, कितना नहीं हुआ है। कोई व्यक्ति बुद्ध की स्टैचू को उल्टा खींच के लाए, बुद्ध की स्टैचू को रखे और दो जूते उसमें निकाल के मारे और सौ आदमी बैठे हैं और उसमें से अगर तीन उछल जाएं तो वो तीनों भक्त हैं, अनुयायी नहीं है, वो बुद्ध को जानते नहीं है, क्योंकि बुद्ध मूर्ति में नहीं रहता। इसलिए हमें पकना चाहिए और हमें और समझना चाहिए। हर व्यक्ति को अपनी बात कहने का, अपनी बात को सोचने का, समझने का अपना तरीका होता है, मगर जो पके हुए लोग होते हैं वो समझ जाते हैं क्या कहना है, क्या नहीं कहना है। और खासतौर में अगर अपने घर में बैठे हों और अपनी जिम्मेदारी में बैठे हों तो फिर और भी ज्यादा जिम्मेदारी आती है, तो और पकना चाहिए। घर में अगर आग लग जाए, बाढ़ आ जाए, भूकंप आ जाए और उस समय घर का कोई व्यक्ति ये कहे कि मैं अपनी डिग्री उठा लूं या मैंने पैसा कमाया है या मैं पैसा निकाल लूं, मेरे वो कपड़े बड़े अच्छे हैं मैं कपड़े निकाल लूं, मेरी वो फेवरेट चीज है, पसंदीदा कोई चीज है वो खत्म हो जाएगी, वो कोई गिफ्ट किसी ने मुझे दी है वो मुझे जान से प्यारी है उसको निकाल लूं, तो समझदार माँ बाप कहते हैं कि घर में आग लगी हुई है, अब इसमें नहीं जाना है, घर से बाहर भागो, दूर भागो, भूकंप आया हुआ है, घर छोड़ के भागो। वो घर जो हमें जान से ज्यादा प्यारा होता है, जिसकी एक एक ईंट से हमें लगाव हो जाता है, जब जान पे बनती है तो हम उसको छोड़ देते हैं और जो उसको नहीं छोड़ते हैं वो उसमें दफन हो जाते हैं।
हम जब यहाँ बात करते हैं और पोर्टल पे हमारी जानकारी होती है तो जुड़ने और जोड़ने के अलावा जो जानकारी होती है, किसी की कोई जिज्ञासा है, किसी का कोई प्रश्न है, कोई कहीं बहुत ज़्यादा ज्ञान की बातें करने वाला है, कोई ज्ञान को बताने वाला है, कोई कहीं का कहीं टॉपिक ले जाने वाला है, वो सारी चीज़ें ऐसी हैं कि घर में आग लगी हुई है और हमें अपनी कोई चीज़ उठानी है, हमें घर में घुसना है तो हम मारे जाएँगे। दरअसल सम्यक संबुद्ध जैसे जो लोग होते हैं, वो बताते हैं कि जो अविद्या होती है, अविद्या होती है, इग्नोरेंस होती है, जो अज्ञानता होती है, वो क्यों होती है, उसका क्या कारण है? उसका एक सबसे बड़ा कारण है कि हमें सम्यक दृष्टि नहीं है, यानी सही दिखा नहीं है, राइट विजन नहीं है हमारे पास में। हमारे घरों में आग लगी हुई है, हमारे घर भूकंप से हिल रहे हैं, चारों तरफ़ बाढ़ आई हुई है, हम मरने वाले हैं, हम फूकने वाले हैं, और हमें अभी जो चिंता हो रही है वो इस बात की हो रही है कि इस प्रश्न का जवाब क्या है, अभी पैसा कैसे कमेगा, आओ इस बात पे हम बहस कर लें, ये टॉपिक ठीक रहेगा। कई बार मेरा भी मन करता है कि आपको एस्ट्रोनॉमी के बारे में बहुत ज़्यादा बताऊँ, आपको ह्यूमन सॉफ्टवेयर के बारे में बहुत ज़्यादा बताऊँ, आपने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर तो सुना होगा। कई बार मेरा मन करता है कि आपको जो एटम्स है उनके बारे में बताऊँ, फिजिक्स क्या कहती है उसके बारे में बताऊँ, मगर फिर सोचता हूँ कि पहले जान बचा लूँ, और अपनी जान बचेगी तो कुछ बात बनेगी, तो सबकी जान बचे तो और भी अच्छा है। यही बुद्ध ने सोचा। बहुत ज्ञान था बुद्ध के पास में, मगर उन्होंने रास्ता वही बताया कि जान कैसे बचानी है, और अनंत उन्होंने सबकी जान बचाई और 1500, 1600, 1700 साल तक जान बची रही। और जब बुद्ध का संग खत्म हो गया तो जान फिर हमारी जाने लगी, फिर दिक्कत आ गई। वो तो अच्छा हो बाबा साहब का जो समझ गए कि संघ क्या होता है, उन्होंने भारत गणराज्य संघ दिया और हमको दोबारा से कहा कि संगठित रहो। और हमारे जो होनहार नेता और होनहार जो लोग हैं, उन्होंने संगठित होने को संगठन बना दिया। कहा तो यह था बाबा साहब ने कि संगठित रहना है, और उन्होंने दुकानें खोल खोल के कहा संगठन बना दिए, और कितने बना दिए? उनतीस लाख संगठन बना दिए। और सबने क्या कहा? जातियाँ बहुत हैं, जातियाँ खत्म करनी है, जातियाँ तोड़नी है, जाति विहीन समाज बनाना है, जाति हमारी दुश्मन है, ये ब्राह्मण ने बनाई है, ब्राह्मण हमारा दुश्मन है। मतलब पहले जातियाँ दुश्मन थी, फिर जो इसने बनाई वो दुश्मन हो गया। अब जाति दुश्मन नहीं है, ब्राह्मण दुश्मन हो गया। कहाँ से कहाँ बात को खींच खींच के ले आए, और ये भूल गए कि बाबा साहब तो जाति खत्म करके गए थे। उन्होंने तो 6743 जातियों को तीन बड़ी बड़ी टोकरियों में बाँध के रखा हुआ था और हमको आदेश दिया था कि आपको प्रबुद्ध भारत बनाना है तो ये सारी जातियाँ खत्म हो जाएँगी।
तो वो जातियाँ खत्म किसको करनी थी और किसने करानी थी, उन जातियों की पोटली खोल के हमारे सर पर बिखेर दी और हमको जाति जाति खेलना सिखा दिया और जातियों पर घमंड करना सिखा दिया और जातियों के संगठन बन गए और जातियों के ग्रुप बन गए और जाति जाति आपस में लड़ने लगी और फिर उस जाति बनाने वाले दुश्मन को भूल गए जिसका नाम ले लेके हमसे पैसे लेते हैं, जिसका नाम ले लेके संगठन बनाए हैं, उस दुश्मन को भूल गए। और उससे भी बड़े दुश्मन खुद बन गए समाज के, क्योंकि जातियाँ तो 6743 थी और संगठन बना दिए उनतीस लाख, जिसमें चार लाख संगठन एक्टिव हैं। हर गली में, हर मोहल्ले में, हर गाँव में, हर जगह संगठन है, हर मार्केट में हर जगह संगठन है और हर जगह प्रधान भरे पड़े हैं। इतने प्रधान हैं कि अगर खाली प्रधानों को इकट्ठा कर ले तो हमारा बेड़ा पार हो जाए। और इन प्रधानों को इकट्ठा करने की कोशिश 2014 से लगातार की हमारे जैसे साधारण लोगों ने। जब हमें ये समझ में आया कि हमारा घर तो आग में घिर गया, हमारे तो चारों तरफ़ बाढ़ आ गई, हमारे तो घर में आग लगी पड़ी है, जब ये समझ में आ गई और ये भी समझ में आ गया कि जब तक हम सारे इकट्ठे नहीं होंगे हम बचेंगे नहीं, तो कैसे इकट्ठे हों, तो सबसे पहले छोटी सी अकल में यही बात आई कि संगठनों को इकट्ठा कर लेते हैं, आसान काम है, क्योंकि लोगों को इकट्ठा करेंगे तो मुश्किल काम है, नेता को इकट्ठा कर लेंगे तो जल्दी हो जाएँगे, अगर नेता समझ जाएँगे तो फिर अपने अपने लोगों को संगठन में बता देंगे। मगर ताज्जुब तो यह है कि वो नेता भी अकेले ही हैं, उनके पीछे कुछ नहीं है, बस वो कागज पे अपना नाम लिखवा के घूम रहे हैं, अपने घरों के आगे तख्ती लगा रखी है, अपने स्कूटर और कार के पीछे नाम लिख रखा है, नेता उनके पीछे चार आदमी भी नहीं है। इसीलिए ये संगठन उनतीस लाख है और ये सारे जितने भी नेता संगठन के लोग हैं सब आपस में लड़ रहे हैं, सबने पर्चियाँ छपवा रखी हैं और सबके पेटेंट काम है और सबने ये कहा हमसे कि आपके जितने अधिकार बाबा साहब लेके आए थे वो सारे अधिकार आपके सुरक्षित रहेंगे, वो कहीं नहीं जाएंगे। और हमने भी यकीन करके उनको पूरा पैसा दिया, जितना मांगा उतना दिया, ज्यादा दिया और आज भी दे रहे हैं। और जहां उन्होंने कहा वहां उनके सम्मेलन में जा रहे हैं। ये जो संविधान दिवस है, इस संविधान दिवस को 2015 से पहले सिर्फ कुछ लोग जानते थे। हम इंडिया गेट पर जाते थे, खाली पिकनिक मना के आते थे। और एक विजय मानकर जो एपीआई के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कार्यक्रम लगाया, और कोई कार्यक्रम हिस्ट्री में है नहीं 2015 से पहले। 2015 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको अनाउंस किया, तो 2016 में हमने इसकी कुछ पोस्ट बनाई, we the people, समण संघ, हम भारत के लोग या team22 चैनल। और 2000 पोस्ट से कोई बात नहीं बनी, तो 2017 में इसका युद्ध लेवल पे हमने प्रचार प्रसार किया, तो लगभग 2000 कार्यक्रम पूरे इंडिया में लगे। तो कार्यक्रम तो ये बनाया था कि इंडिया गेट पे राष्ट्रीय कार्यक्रम होगा और बड़े-बड़े शहरों में लोग इकट्ठे होंगे, राष्ट्रीय कार्यक्रम बनाएंगे, क्योंकि ये राष्ट्रीय उत्सव है, क्योंकि ये राष्ट्र का है, क्योंकि संविधान राष्ट्र का है, खाली हमारा नहीं है, खाली समण संघ का नहीं है, ये समण संघ का भी है और बमण संघ का भी है। संविधान तो सभी ने माना है।
और 2017 में जो कार्यक्रम लगे तो 2018 में वो 4000 हो गए और 2019 में वो और बढ़ गए और 20 में कोविड हो गया और 21 में हर शहर में लग रहे हैं, मगर परिणाम ज़ीरो हो गया। परिणाम ज़ीरो इसलिए हो गया कि जो इसका रूपरेखा बनी थी कि ये राष्ट्रीय कार्यक्रम रहेगा, अब ये गलियों का और मोहल्लों का कार्यक्रम होगा और लोग क्या कर रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, अपना गला तर कर रहे हैं, जो उनके अंदर भाषणबाजी के कीड़े हैं उन कीड़ों को पूरा कर रहे हैं, फ़ोटो खिंचवा रहे हैं, माला पहन रहे हैं, संविधान दिवस मना रहे हैं और संविधान दिवस में इकट्ठा होना है। संविधान कहता है कि संघे शक्ति है, संघं शरणं गच्छामि है, भारत गणराज्य संघ है, वो कहीं नहीं दिखाई देता। खुद ही एक दूसरे से उलझे हुए हैं, एक एक शहर में तीन तीन कार्यक्रम हो रहे हैं और तीनों एक दूसरे के दुश्मन हैं, कोई किसी के कार्यक्रम में जाने को तैयार नहीं है। ऐसा संविधान दिवस हमारे लोग मना रहे हैं। इससे तो अच्छा अगर ना मनाते तो ज़्यादा अच्छा रहता, कम से कम दुश्मनी तो कम रहती। इस बात से परेशान होकर हमारे जैसे लोगों ने और जो बूढ़े हैं, पक गए हैं, उन लोगों ने बहुत कोशिश की और सब संगठनों को बुलाया, इनसे कहा। संगठन आए भी, क्योंकि संगठनों की आने की इसलिए ज़रूरत पड़ी क्योंकि संगठन बार बार कहते हैं संगठित रहो, संगठित रहो, संगठित हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। तो मना कैसे करें, क्योंकि जिस काम को वो कह रहे हैं उसके लिए तो आना पड़ेगा। तो आए, आके बैठे, उनको साफ साफ बताया गया कि भाई हम सबको इकट्ठा होना है, आप सब इकट्ठे हो जाओ तो हम बच जाएँगे। देखो संविधान इकट्ठे हुए लोगों की बात मानता है, आप इकट्ठे हो जाओ, हम सब लोग तैयार पड़े हुए हैं, इतने सारे लोग हैं जो अब तक तैयार हुए हैं, इतने महापुरुषों ने सब मेहनत की है, वो सब हम तैयार हैं, समझदार हैं, और हम तो पहले से ही समझदार हैं। हम तो बुद्ध के समय और बुद्ध से पहले भी समझदार हैं, क्योंकि संघ तो हमने बुद्ध के समय से पहले बनाया हुआ है, संघ तो हमारा बुद्ध से भी पहले का है। तब हम इसको संघ बोलते थे, अभी इसको समण संघ बोलते हैं। तो हम सब इकट्ठे हो जाएँगे तो बच जाएँगे। सारे नेताओं को बिल्कुल एक लाइन में बताया गया कि इकट्ठा होना है, मगर आपको ताज्जुब होगा सुन के कि नेता जानते हुए भी, बूझते हुए भी उन्होंने संगठित होने के बारे में एक शब्द नहीं बोला और सबने अपने अपने संगठनों की तारीफ करी, हमारा संगठन ऐसा है। और वो तारीफ इसलिए की कि बाकी सब लोग मेरे संगठन में आ जाओ भाई, सब मेरे साथ आ जाओ, मतलब मैं इकट्ठा होने को तो तैयार हूं, मेरे साथ आ जाओ, सबकी यही कंडीशन। तो बड़ी भारी दिक्कत हो गई। सभी नेता बनना चाहते हैं सबका, तो बने कैसे? उनतीस लाख संगठन है, चार लाख एक्टिव है, तो चार लाख लोगों को नेता बनना है, हमें तो कोई एतराज नहीं है। चार लाख बन जाओ, चालीस लाख बन जाओ, हमारा काम होना चाहिए। हमारे बाबा साहब जो हमें लेके आए थे, जो ज्योतिबा फुले हमारे लिए लेके आए थे, जो बुद्ध ने हमें दिया है, जो संविधान में हमारे लिए है, वो हमें मिलना चाहिए। जो देश में हमारे लोगों को सुरक्षा मिलती है, या जो पैसा मिलना चाहिए, जो काम मिलना चाहिए, जो अधिकार मिलना चाहिए, वो मिलना चाहिए। सारे नेता बन जाओ, हमें क्या दिक्कत है। मगर उनकी दिक्कत है, वो ये कहते हैं कि नेता बनोगे, हमें नेता मानोगे तो हम काम करेंगे, अदरवाइज हम करेंगे नहीं, वरना हम नहीं करेंगे।
और इसको सारे नेता कहते नहीं है, मगर काम वही करते हैं, इसलिए आपस में मिलते नहीं है, इसलिए एक दूसरे नेता की बुराई करते हैं, इसलिए एक दूसरे के यहाँ जाते नहीं है, इसलिए बाबा साहब का जन्मदिन कभी इकट्ठे होकर नहीं मनाते। और बाबा साहब के तो जन्मदिन की बात छोड़िए, बाबा साहब का मरण दिन भी इकट्ठे होकर नहीं मनाते, इसलिए कभी एक साथ बैठ के चाय नहीं पीते। कभी आपने कोई फोटो नहीं देखा होगा कि आपके नेता, गली मोहल्ले के नेता भी, यानी बड़े नेताओं की तो बात छोड़ो, जो सामाजिक नेता हैं, जो राजनीतिक नेता हैं, जो धर्म के नेता हैं, जो आर्थिक क्षेत्र के नेता हैं, जो सरकारी कर्मचारियों के नेता हैं, जो महिलाओं के नेता हैं, इन सारे नेताओं की बात है। सबका करेक्टर एक सा है, सबका चर्या एक सी है, सबका व्यवहार एक सा है, ये कभी इकट्ठे नहीं होते। तो आपने कभी इनके साथ में एक साथ चाय पीते हुए या एक शादी में जाते हुए या एक फ़ंक्शन में जाते हुए नहीं देखा होगा। छह दिसंबर आने वाली है अभी बीस दिन बाद, दस दिन बाद, छह दिसंबर को भी आप एक साथ नहीं देखोगे। ये कमाल की बात है कि सबके महापुरुष बाबा साहब हैं और बाबा साहब कहते हैं ऑर्गेनाइज, संघ में रहना है, एक साथ रहना है, और ये एक साथ नहीं रहते तो ये बाबा साहब की बात नहीं मानते और बाबा साहब का फ़ोटो लगाते हैं और हटाते भी नहीं। क्यों नहीं हटाते? क्योंकि हमारे जैसे जो लोग हैं वो बाबा साहब के अनुयायी हैं, और जब बाबा साहब की बात करते हैं और बाबा साहब का नाम लेते हैं तो हमारा सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है और फिर हम पे बैक टू सोसाइटी बाबा साहब का जो मिशन है उसमें आ जाते हैं कि बाबा साहब ने कहा था कि पाँच परसेंट देना है तो चलो भाई पाँच परसेंट खर्च करेंगे। और हम बिना ये सोचे समझे कि ये संगठन कुछ नहीं करेगा, इसका जो आदमी है वो कोई कमाता नहीं धमाता नहीं, इसका खर्चा संगठन से चलता है, फिर भी हम बाबा साहब के आदेश में पैसा दे देते हैं और वो पैसा ही देना जहर हो गया। दरअसल हमारे जो बच्चे मारे जा रहे हैं, हम जितना ज्यादा पैसा देते जा रहे हैं उतने ज्यादा हमारे बच्चे मारे जाते हैं। क्यों मारे जा रहे हैं? क्योंकि संगठन जब बना, एक पहला संगठन कोई बना होगा शुरू में, तो उसने काम किया होगा, अच्छा काम किया होगा, अच्छे काम के लिए आए होंगे वो, तो हमने पैसा दिया उनको, तो वहाँ पैसे के लिए झगड़ा हो गया, वहाँ प्रधानी के लिए झगड़ा हो गया, तो उन्होंने झगड़ा आपस में किया, तो जो गलत आदमी था उसको बाहर निकाला नहीं उन्होंने। उन्होंने क्या किया कि गलत आदमी अलग कुछ लोगों को लेकर चला गया और जो दूसरा आदमी था, हो सकता है वो भी गलत हो या दोनों सही हो, वो अलग लेके चला गया। मगर जब संगठन तोड़ा उन्होंने, संघ तोड़ा, तो उन दोनों में से एक आदमी ज़रूर गंदा है, क्योंकि तोड़ने जब टूटा है, नुकसान हुआ है, तो एक आदमी ज़रूर गंदा है, दोनों भी गंदे हो सकते हैं, मगर दोनों सही नहीं हो सकते, क्योंकि तोड़ने वाला कोई ना कोई रहा होगा, या तो दोनों रहे होंगे या एक रहा होगा कम से कम। अगर दोनों सही होते तो टूटता नहीं। और वहाँ उन्होंने पैसे का बंटवारा किया, प्रधानी का बंटवारा किया, और हमको नहीं बताया कि संगठन के दो टुकड़े हो गए, हमको तो गुमराह किया कि ये खराब है और वो कहता है वो खराब है। और फिर ऐसे ही प्रक्रिया आगे चली, फिर पैसे हमने दिए, फिर वहाँ पैसे पे झगड़ा हुआ, कहीं दुकानों पे झगड़ा हुआ, कहीं प्रॉपर्टी पे झगड़ा हुआ, कहीं भवन पे झगड़ा हुआ, कहीं बुद्ध विहार पे झगड़ा हुआ, कहीं रसीद बुक पे झगड़ा हुआ, कहीं नेतागिरी पे झगड़ा हुआ, कहीं पोजीशन पे झगड़ा हुआ, कहीं प्रधानी पे झगड़ा हुआ, कहीं तू छोटा मैं बड़ा इस पर झगड़ा हुआ, तूने मुझे बुलाया नहीं मैं आया नहीं इस पर झगड़ा हुआ।
ये झगड़े वो करते रहे और हमारा बेड़ा गर्क करते रहे। एक के दो दो के चार चार के आठ के सोलह के बत्तीस के चौसठ के एक सौ अट्ठाईस के दो सौ छप्पन के पाँच सौ बारह के एक सौ चौबीस के दो सौ दो हज़ार अड़तालीस, ये सारे सारे संगठन मिला के कितने टुकड़े हो गए कि वो छह हज़ार सात सौ तैतालीस जातियों से हज़ारों गुना बड़े हो गए। तो नुकसान हमारा ज़्यादा किसने किया? उस बम्मड़ ने जिसने छह हज़ार सात सौ तैतालीस जातियाँ, अभी तो ये भी सबूत नहीं है कि उसने जातियाँ बनाई हैं या नहीं बनाई हैं, क्योंकि कोई किताब नहीं मिलती जाति बनाने की। जाति कैसे बनी है उसका फिनोमिना अलग है। तो बम्मड़ का नाम तो इसलिए वो लेते हैं ताकि हम पैसा उसको दे दें। तो ये जो संगठन जो इतने सारे बनाए हैं, इसका दोषी कौन है? जो ये चार लाख संगठन एक्टिव हैं आज के समय में, और जो बाबा साहब की भी संस्था के टुकड़े कर दिए, बाबा साहब की भारतीय बौद्ध महासभा, Buddhist society of India के कई टुकड़े कर दिए, जो उनके समता सैनिक दल थे उनके टुकड़े कर दिए, जो उनकी आरपीआई थे उसके टुकड़े कर दिए, जो उनका सामाजिक संगठन था उसके टुकड़े कर दिए, जो उनकी पीपल्स एजुकेशन सोसाइटी उसके टुकड़े कर दिए, उनकी विचारधारा के टुकड़े कर दिए, उनके संगठन रहने के टुकड़े कर दिए, इसका दोषी कौन है? ये सारे दोषी वही हैं जो फ़ोटो लगा लगा के घूम रहे हैं और आज तक हमसे पर्चियाँ भेजते हैं और हमारी एक नहीं सुनते वो। हम जाकर उनसे कहते हैं कि इकट्ठे हो जाओ तो कहते हैं पैसे दे दो बस। ये ठीक वो सिद्धांत है जो मनुस्मृति में चलता है। मनुस्मृति में सिद्धांत चलता है कि एक राजा होगा, एक उसका महामंत्री होगा, उसका एक सेनापति होगा, एक उसका कैशियर होगा, कुछ उसके चापलूस दरबारी होंगे और जनता के लिए तो सिर्फ़ लगान देना है, पैसा देना है और जनता की नहीं सुनी जाएगी बिल्कुल भी। जनता अगर बोले कुछ भी तो उसका गला काट दो, सर कलम कर दो उसका। हर राजा ने यही किया है और यही राजतंत्र है और यही व्यक्तिवाद है और यही प्रधानी होती है जो हमारे संगठनों में है कि एक प्रधान होता है, एक उसका जनरल सेक्रेटरी होता है, एक उसका कैशियर होता है, कुछ उसके मेंबर होते हैं जो उसके सेक्रेटरी वगैरह होते हैं और बाकी हमारे जैसे मूर्ख लोग होते हैं जो ये सोचते हैं कि ये हमारी जान बचा लेगा और वो पर्ची भेजता है हमारे पास और हर साल पर्ची करती है। और एक केस तो मैंने गुड़गांव में ऐसा देखा कि वहाँ हमारे ही जो समण संघ की मीटिंग हुई थी तो वहाँ पर आए थे मनोहर लाल जी, उन्होंने बताया कि मेरे से पाँच हज़ार इक्यावन सौ रुपये लेके गया एक आदमी और वो एक संगठन का आया कि हम यहाँ पर अधिवेशन कर रहे हैं, वहाँ अधिवेशन कर रहे हैं और दो दिन बाद दूसरा आ गया कि जी हमारा अधिवेशन है तो मैंने उनसे कहा कि भाई तुम अलग अलग रहते हो क्या? अलग अलग तुम्हारा अधिवेशन चलता है। और फिर मैंने कहा, मैंने तो पैसे दे दिए तो कहने लगा जी वो तो आदमी बड़ा गंदा है, उसको पैसे क्यों दे दिए आपने? अब उसको पैसे मत देना, मैं आदमी अच्छा हूँ। मतलब ये आपस में एक दूसरे को लड़ा रहे हैं, या आपस में जो दान दे रहा है, जो इक्यावन सौ रुपए दे रहा है, उसका धन्यवाद करने की बजाय कि जी आपने अच्छा किया उसको दे दिया, वो लड़ रहा है। यानी लड़ाई पैसे की है। इसलिए भाई पैसे मत देना किसी को भी, क्योंकि समण संघ तो पैसे लेता नहीं। समण संघ पब्लिक से कोई पैसा नहीं, नहीं लेता। समण संघ की पॉलिसीज़ बड़ी बहुत बढ़िया है। पहले तो ये समझें कि समण संघ की एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुई है, इसका फाउंडर कौन है। इसके फाउंडर हैं बुद्ध से भी पहले हमारे अपने दादा परदादा लोग, क्योंकि बुद्ध जब बुद्ध नहीं थे, सिद्धार्थ गौतम थे, तब वहाँ पे समण संघ बैठा करता था, तब खाली संघ था।
एक बार झगड़ा हुआ एक पानी के ऊपर, और झगड़े में जो संघ था उसने ये निर्णय लिया कि हम युद्ध लड़ेंगे, दूसरे जो लोग हैं कोलियाँ उनसे, ये शाक्य लोगों की बात है। तो जो सिद्धार्थ गौतम थे वो शाक्य कबीले में थे। उन्होंने कह दिया कि मैं संघ की बात नहीं मानता, मैं युद्ध नहीं करूँगा, मैं इस निर्णय के खिलाफ हूँ। नियम यह था कि अगर बहुमत से संघ अगर पास कर देता है तो उसमें सबको मानना पड़ेगा, जैसे संविधान में होता है कि बहुमत से जो चीज पास हो गई वो सबको माननी पड़ती है। तो सिद्धार्थ गौतम को पनिशमेंट मिली और उनको देश निकाला मिला। जो शाक्य जो उनका संघ था उससे निकाला हो गया, वो बाहर हो गए और वो अकेले जंगलों में घूमते रहे, जहाँ उन्होंने छह साल ये सब चीजें स्टडी की, क्या कारण थे क्या नहीं थे। तो संघ उस समय का बना हुआ था, उस समय हमारा संघ था और बुद्ध भी समण थे और जो शाक्य लोग हैं उनको भी समण बोलते हैं और जो कोलिय थे वो भी समण हैं, यानी हम सब सारे लोग समण थे। तो समण संघ उस समय की पैदाइश है और बुद्ध ने इस समण संघ के नियम बनाए, भिक्षुओं के लिए अलग बनाए, भिक्षु संघ के लिए, भिक्षुणियों के लिए अलग बनाए, भिक्षुणी संघ के लिए, और हमारे जैसे लोगों के जो उपासक और उपासिका थे उनके नियम अलग बनाए। वो नियम आज भी हैं, चलते हैं। तो संघ में कभी भी पैसा नहीं लिया जाता था। तो कैसे करते थे, कोई सभा होनी है तो सब अपना अपना खाना लेके आते थे, तो फ्री की जगह बैठते थे चौपाल पे, तो फ्री की जगह ही हम बैठते हैं, किसी पार्क में, किसी की छत में, और अगर पैसा देना ही पड़े तो अपनी जेब से देंगे, पूरा देंगे। तो अपने खाने का भी देंगे, या तो खाना साथ लाएँगे और अगर खाना बाहर से आएगा तो खाने का पैसा देंगे, यानी बैठने का पैसा भी देते हैं और खाने का देते हैं, और कोई किसी का खाता नहीं और कोई किसी का लेता नहीं। तो समण संघ का एक नियम और भी है, तब तो कार थी नहीं तो इसलिए कार में पेट्रोल टोल तो था नहीं, सब पैदल चलते थे। अभी कार है तो बहुत सारे लोग मीटिंग में आते हैं, तो ये नियम बना कि भाई कार का खर्चा भी सब अपना अपना देंगे। एक व्यक्ति की कार में बैठेंगे, उसका टोल का, पेट्रोल डीजल का जो भी खर्चा आएगा, जो लोग बैठने वाले होंगे वो बराबर बराबर शेयर करेंगे, ये नियम भी है। तो समण संघ का एक नियम और भी था कि समण संघ कभी राजा नहीं बनता था, यानी समण संघ के लोग राजा नहीं बनते थे। तो समण संघ का वो नियम आज भी है कि समण संघ कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा। जिसको पॉलिटिक्स करनी है वो समण संघ छोड़ के जा सकता है, उसको मंगल कामना है, उसको शुभकामना है, मगर समण संघ नहीं जाएगा। समण संघ कभी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं रहेगा। तो समण संघ की मेंबरशिप क्या होती थी? समण संघ में जो भी बच्चा पैदा हुआ, यानी जो समण संघ में, समण समाज में जो भी पैदा बच्चा हुआ, वो पैदा होते ही उसका मेंबर हो जाता था। बल्कि अगर पेट में भी है तो वो पैदा होते ही, बिना पैदा हुए भी वो उसका मेंबर कहलाता था। और अगर किसी को पनिशमेंट भी है तो भी वो समण संघ में इसका पनिशमेंट रहता था कि पनिशमेंट पूरी करके आए। जैसे बुद्ध जब अपनी पनिशमेंट पूरी करके आए तो वो फिर समण संघ का हिस्सा हो गए। तो समण संघ में जो क्रिमिनल थे, अंगुलीमान जैसा था, वो भी समण संघ में था। जब उसको मोक्ष मिल गया तो वो भी समण संघ में आ गया। जब उसको सिखा दिया तो उसने अपने पाप छोड़ दिए तो समण संघ में आ गया। तो समण संघ की जो मेंबरशिप होती है वो यूनिवर्सल है, सभी समण के लिए है, चाहे वो देश में है या विदेश में है, वो समण संघ का हिस्सा है। तो हम क्या हैं उसमें? हम दरअसल जो यहाँ एक सौ सत्तानवे लोग हैं उनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसमें एक्टिव हिस्सा लेते हैं, एक्टिव काम करते हैं, तो हम उसके एक्टिव मेंबर हैं। अपने आप को हम स्पोक बोलते हैं अंग्रेजी में। स्पोक का मतलब है हम प्रवक्ता हैं, यानी जो बुद्ध ने कहा, जो ज्योतिबा फुले ने कहा, जो बाबा साहब ने कहा, जो कबीर ने कहा, जो गुरु रविदास जी ने कहा, जो घासीदास जी ने कहा, जो पेरियार जी ने कहा, जो बातें महापुरुषों ने कही वो सब एक बात है।
तो हम उनके उन बातों को बताने वाले प्रवक्ता हैं, उसको स्पोक्स बोलते हैं, और हमारा कोई काम है नहीं। तो यहाँ कोई पद नहीं होता तो यहाँ फैसले कैसे होते हैं? वैसे ही होते हैं जैसे समण संघ में पहले होते थे बहुमत से। तो बहुमत से फैसले होते हैं। तो देश के फैसले कैसे होते हैं? तो देश के फैसले भी बहुमत से होते हैं, क्योंकि वहाँ भी तो भारत गणराज्य संघ है। और जो संविधान में लिखा हुआ है, वही तो विनय पीटक में लिखा हुआ है, और वही तो बुद्ध ने बताया, और वही तो बुद्ध से पहले जो लोग थे उन्होंने बताया, और वही बाबा साहब लेके आए। तो देश की पूंजी को आगे बढ़ाया बाबा साहब ने अनुच्छेद के आकार में, आर्टिकल के आकार में। पहले सूत्र बोलते थे, अब आर्टिकल और अनुच्छेद बोलते हैं। बात वही है, नियम वही है। मॉडर्न हिस्ट्री के कुछ नियम बढ़ गए हैं और कुछ नहीं हुआ है। तो ये जो समण संघ है, ये कैसे बना? जब हमने नेताओं से बहुत सिफारिश की और बहुत ज़्यादा खुशामद की और वो नहीं माने तो दो अप्रैल अट्ठारह को एक घटना घट गई। दो अप्रैल अट्ठारह को हमारा संविधान में से एक अधिकार निकाल के फाड़ के फेंक दिया ज़मीन पे। और वो फेंका भी किसने? जो नियम बनाते हैं। अब नियम बनाने का तो उनका अधिकार है, अगर इक्यावन परसेंट उनके पास वोट है तो वो चाहे तो पूरा संविधान को फाड़ के फेंक सकते हैं। संविधान में लिखा हुआ है ऐसा कि अगर एब्सोल्यूट मेजोरिटी है, टू थर्ड मेजोरिटी है, तो आप कोई भी नियम बदल सकते हैं, अमेंडमेंट कर सकते हैं, पूरा संविधान भी खत्म कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि संविधान ऐसा कहता है, स्ट्रक्चर तो ऑलरेडी खत्म है, उसका जो मूल स्ट्रक्चर है वो भी खत्म है, उसको बदल भी जाता है। तो उन्होंने जब हमारा कर दिया, एक फाड़ के फेंक दिया, तो नेताओं ने तो किया ही था, तो नेताओं के पास तो जाते क्या और नेता सुनते भी क्या, गए थे लोग फिर भी नहीं सुना, तो लोग सड़क पर आ गए। सड़क पर आ गए तो संविधान ने कहा कि देखो जेन्युइन लोग आए हैं, यानी असली संविधान के, असली देश के हकदार आ गए हैं। तो पहली बार पता चला कि एमपी एमएलए तो हकदार है ही नहीं, एमपी एमएलए हकदार नहीं होते, वो तो रिप्रेजेंटेटिव है, यानी उनको तो हमने भेजा है कि जाके संविधान की बात करो, अगर नहीं करते हो तो हम सड़क पर आ जाते हैं। तो जैसे हम इकट्ठे होकर सड़क पर आए, वो पन्ना दोबारा से जुड़ गया। तो ये बात समझ में आई कि बाबा साहब ने ये कहा था संगठित रहो, ये नहीं कहा था कि किसी नेता के पीछे संगठित रहो। और ये भी समझ में आ गया कि जो संविधान है वो नेताओं से नहीं चलता, संविधान चलता है विद द पीपल से। संविधान की पहली लाइन है we the people of India. संविधान की पहली लाइन में कहीं नहीं लिखा हुआ है we the MLA of India, we the MP of India या we the councillor of India, ये हमसे चलता है। इसलिए छह घंटे के लिए सड़क पर आए तो आज एक अधिकार बच गया, अगर बारह घंटे के लिए सड़क पर आते तो दो अधिकार बच जाते, और अगर एक हफ़्ते के लिए आते तो चौदह अधिकार बच जाते। और अगर परमानेंट हम इकट्ठे हो जाएँ तो कोई एट्रोसिटीज होगी नहीं। आज जो मर्डर हो रहे हैं, आज जो बलात्कार हो रहे हैं, वो होंगे नहीं, क्योंकि जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं वो अत्याचार करते हैं, उन पर अत्याचार होते नहीं है। ये प्रकृति का नियम है। ये प्रकृति का नियम इसलिए है क्योंकि जंगल में अगर शेर अकेला है तो कुत्ते उसे फाड़ देंगे, उस पर अत्याचार हो जाएगा, और अगर शेर झुंड में है तो कुत्तों को भगा देंगे, उनको फाड़ देंगे। ये नियम है। इसलिए जो जानवर इकट्ठे रहते हैं उन पर कोई अत्याचार नहीं होता, वो तो अत्याचार करते हैं, झुंड का झुंड चलता है और पैरों से ही कुचल देता है, मगर अकेला जानवर चलेगा तो शिकार हो जाएगा, कहीं ना कहीं मारा जाएगा।
इसलिए संघे शक्ति, संघ में शक्ति होती है। इसको ऐसा समझें कि झुंड में शक्ति होती है। झुंड में शक्ति इसलिए होती है क्योंकि जो निर्जीव झुंड होते हैं घास के और फूस के और जो झाड़ियों के होते हैं, वो भी इतने मज़बूत होते हैं कि कितना ही बाढ़ आए, कितना ही पानी आए, कितना ही सूरज गर्म हो जाए, वो नहीं मरते। जरा सा पानी पड़ा तो फ़ौरन हरे हो जाते हैं और बड़े हो जाते हैं मौका मिलते ही, क्योंकि वो झुंड में रहते हैं तो अपने आप को बचा के रहते हैं। और जो झुंड में नहीं रहते, अकेले रहते हैं, वो रेगिस्तान में खत्म हो जाते हैं, रेत ही रेत बसती है, वो भी खत्म हो जाते हैं वहाँ। इसलिए झुंड में रहना चाहिए, जैसे झुंड में मधुमक्खियाँ रहती हैं वैसे रहना चाहिए, जैसे झुंड में चींटियाँ रहती हैं वैसे रहना चाहिए, जैसे झुंड में हाथी रहते हैं वैसे रहना चाहिए। और मनुष्य तो शुरू से ही झुंड में रहा है। तो सभी लोगों ने अपने अपने संघ बनाए हुए हैं। सरदारों का संघ है, उनका अपना संघ है, वो अत्याचार करते हैं, उन पर कोई अत्याचार नहीं होता। किसी सरदार की अत्याचार की कोई कहानी नहीं सुनोगे आप कभी भी। वो इकट्ठे हुए तो उनके कृषि कानून भी बच गए। जो और लोग हैं, जो मुस्लिम है, वो भी झुंड में रहते हैं पूरी दुनिया में, तो वो बचे हुए हैं। जो और बाकी लोग हैं, जो देखे होंगे आपने, सब झुंड में रहते हैं, इकट्ठे रहते हैं, संघ में रहते हैं, बच जाते हैं हमको छोड़कर। दरअसल हमारा ही संघ था, हम ही संघी थे, संघ हमारा ही था, क्योंकि बुद्ध के समय सारा संघ और बुद्ध से पहले सारा संघ हमारा था, मगर हमसे किसी ने ले लिया और हमको एक बेकार सा शब्द पकड़ा दिया, श्रमण। समण को ही श्रमण कहते हैं। संस्कृत भाषा में ना तो शय होता है ना आधा रह होता है। ये घाल मेल करके भाषा करके इसको बना दिया, इसको संस्कृत किया, संस्कृत करके भाषा हमको पकड़ा दी और श्रमण का अर्थ समझा दिया हमको कि श्रम करने वाले और मेहनत करने वाले हम लोग हैं। यानी हम जो राजा थे सम्राट अशोक के समय में, हम जो जीवक जैसे डॉक्टर थे, हम जो अना, अनाथ पिंडक जैसे व्यापारी थे जो सोने की मुद्राओं से बाग खरीदा करते थे, हम जो बहुत बड़े चंद्रगुप्त मौर्य जैसे जो अशोक जैसे लड़ाके थे जिन्होंने चक्रवर्ती सम्राट करके पूरा पूरा एरिया जीत लिया और इतना बड़ा महा, महाभारत बना दिया, हम जो शिलाओं पर लिखने वाले लेखक थे और हम जो पढ़ने वाले टीचर थे, पढ़ाने वाले टीचर थे, हम जो व्यापारी थे जो 27 परसेंट पूरे वर्ल्ड का जीडीपी हम लोग इसको चलाते थे, हम जो पैदा करने वाले इंडस्ट्रियलिस्ट थे, हमको कह दिया हम खाली श्रमण है, श्रम करते जाओ बस और कुछ नहीं, श्रम करना है आपका काम, श्रम करते जाओ। तो ये जो दिमाग में हमारे में डाल ये ये जो बात डाली है, ये सारी की सारी बातें बाबा साहब ने बताई हैं। जब उन्होंने हमें सोलहवां वॉल्यूम दिया, जो पाली का सोलहवां वॉल्यूम है, उसको पढ़ेंगे तो उसमें समझ में आ जाता है कि असली शब्द समण है, श्रमण नहीं है। हम तो राजा लोग रहे हैं, हम तो राजा हैं, तो राजा बनने में दिक्कत नहीं है कुछ भी। जब तक संविधान है राजा बनने की पूरी संभावना है। संविधान चला गया तो फिर राजा बनने की संभावना खत्म है। फिर सड़कों पे आंदोलन, सत्याग्रह आंदोलन, जेल भरो आंदोलन, ये आंदोलन वो आंदोलन करना फिर जैसे अंग्रेजों के टाइम में हुआ है। और अगर नहीं करना चाहते हैं तो सिर्फ इकट्ठा होना है, सिर्फ इकट्ठा होना है, बहुत छोटा सा काम है, इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है।
और इकट्ठा होने में कोई पैसा नहीं लगना है। और समण संघ विदा पीपल तो कोई पैसा मांगते नहीं है। और अगर कोई समण संघ विदा पीपल के नाम से पैसे मांगे, रसीद बुक लेके आए तो कान पे तो खींच के दें, उसकी एफ़ I करा देना। क्योंकि समण संघ कभी भी पब्लिक से पैसे नहीं लेगा, उसका काम चल जाता है। इकट्ठे होने के लिए पैसे की आवश्यकता ही नहीं है। पैसे की आवश्यकता तब पड़ती है जब आपको अपना चेहरा चमकाना हो, अपना भाषण करना हो, आपको मंच माला माइक चाहिए, आपको फ़ोटो खिंचवाना हो, अपनी पॉपुलरिटी करनी हो, आपको चुनाव में लड़ना हो, क्योंकि चुनाव जान के महँगा किया है। चुनाव का महँगा पूरी दुनिया में कहीं नहीं है, यहाँ जान के महँगा किया है ताकि हमारे जैसे लोग जो साधारण लोग हैं वो चुनाव को ये कहें तो महँगी चीज़ है तो उससे नफरत करना शुरू कर दें और उसमें हिस्सा ना लें। ये सारी बातें सारी की सारी बड़ी क्लियर और बड़ी स्पष्ट बातें हैं, इसलिए हमको बचना है और हमको ज़िंदा रहना है, क्योंकि हमारे घर में आग लगी है, हमारे घर में भूकंप है, हमारे घर में बाढ़ है और हमको दिखाई दे रहा है, और जिसको नहीं दिखाई दे रहा है वो विद पीपल की मीटिंग अटेंड करता रहे। यहाँ सबको दिखाई देना शुरू हो गया है। दस साल के अंदर अंदर हमारे घर डूब जाएँगे, दस साल के अंदर पूरे घर फूक जाएँगे, दस साल के अंदर भूकंप हमको हिला के फेंक देगा। थोड़ा बहुत पैसा उनके पास आया जिनके पास सरकारी नौकरी थी, और तो कुछ है ही नहीं। ना तो हमारे पास अब इंडस्ट्री है, ना हमारे पास दुकान है, ना हमारे पास रोज़गार है, ना हमारे पास में कोई विदेश में नौकरी मिलने का चांस है, ना ही हम buddhist हुए हैं जो buddhist कंट्री हमें बुला लेंगे, ना ही हमारे पास कोई बड़े अफसर रहे हैं। अब तो अफसरों की एंट्री भी लेटल हो गई है और सारे डिपार्टमेंट बेच दिए जिन पे हमें नौकरियाँ मिलती थी। तो करोगे क्या? जब करोगे कुछ नहीं तो खाओगे क्या? और जब खाओगे नहीं तो दो काम करोगे, या तो आत्महत्या करोगे क्योंकि श्रमदार होगे तो आत्महत्या करोगे, या थोड़े से बल, बलवान होगे तो क्रा, तो क्राइम करोगे, लूटपाट करोगे। तो लूटपाट करोगे तो पुलिस पकड़ लेगी, क्योंकि आपका फिंगरप्रिंट और आपकी आँखों का सब कुछ है, दो मिनट के अंदर जेल में चले जाओगे, भाग नहीं सकते कहीं से भी। और अगर सुसाइड करोगे तो वो बुद्ध ने बताया है कि सबसे बड़ा जो अपराध है वो सुसाइड करना है। तो अपराध सुसाइड करने से मुक्ति नहीं मिलती है। ये बड़ा सिद्धांत है, कभी फिर बताऊँगा कि सुसाइड करने वालों को कभी मुक्ति नहीं मिलती है, बल्कि वो और ज्यादा परेशानी में चले जाते हैं। ये नेचुरल सिद्धांत है जो बुद्ध ने बताया है। तो ना तो हम सुसाइड कर सकते हैं और ना ही हम क्राइम कर सकते हैं। तो हम करें क्या? तो हमको बाबा साहब ने कहा है कि हमको एजिटेट करना है। और एजिटेट क्या है? एजिटेट है पहले ऑर्गेनाइज करना है, अपने आप को इकट्ठे होना है, और फिर हमें यह कहना है कि संवैधानिक में संविधान के अंदर जो तीस लाख करोड़ रुपया है उसमें जो हमारा परसेंटेज है वो हमें दे दो। जो यहाँ जितनी सड़क और रोजगार और जितना यहाँ पे इंडस्ट्री है और जितना यहाँ जमीन है, जायदाद है, उसमें जितना हिस्सा हमारा बनता है पॉपुलेशन के हिसाब से हमें दे दो। वैसे तो हम 120 करोड़ हैं, मगर 120 करोड़ में अगर ओबीसी को समझ में नहीं आता है, एसटी को समझ में नहीं आता है, तो एससी को समझ में आता है, क्योंकि एससी बहुत जागरूक है, तो उसको जागरूकता का परिचय देना चाहिए और हर व्यक्ति से ये कहना चाहिए कि इन संगठनों को बंद करो भाई और इकट्ठे हो जाओ। आप ही नेता रहोगे हमारे, आप पहले इकट्ठे हो जाओ तब साथ आओ, इकट्ठे हो जाओ तो हम आपकी सपोर्ट में हैं, इकट्ठे हो जाओगे तो हम आपको पैसा देंगे, इकट्ठे हो जाओगे तो बात मानेंगे, वरना बात नहीं मानेंगे, लात मारेंगे अब हम आपको। ये सेंटेंस जब तक आप उनको कहेंगे नहीं, उनके बुरे नहीं बनेंगे, तब तक उनका काम चल रहा है। अगर किसी व्यक्ति ने पांच हजार रुपया लेके आया, यहाँ धंधे चल रहे हैं, पांच हजार रुपए की पर्ची कटती है, उसमें फोर्टी सिक्सटी होता है, वो संगठन में सिक्सटी परसेंट जमा करता है और फोर्टी परसेंट लिए जाता है। बहुत सारे बेरोजगार लोग, लोग लगा रखे हैं जो आपका पैसा लेते हैं और फोर्टी सिक्सटी पे खेल रहे हैं। मेरा खुद का एक रिश्तेदार है जो फोर्टी सिक्सटी पे पैसा इकट्ठा कर रहा है, उसने मुझे बताया, इसलिए मैं ऑथेंटिक बता रहा हूँ आपको, ये चल रहा है गेम।
तो आप अपना पैसा मत दीजिए, अपना पैसा बचाइए। आपके पैसे नहीं देने से आपका शत्रु कमज़ोर होता है और आपका पैसा देने से आपका शत्रु मज़बूत होता है। क्यों होता है? क्योंकि जब आप पैसा देते हैं तो संगठन खड़े होते हैं तो उनकी संख्या उनतीस लाख है, चार लाख उसमें एक्टिव है तो वो इकट्ठे नहीं होंगे तो आपको संवैधानिक अधिकार नहीं मिलेगा। आप पैसा देना बंद कर देंगे तो उनमें से कुछ छोड़ के भाग जाएँगे, कुछ टूट जाएँगे और जो अच्छे होंगे वो बिना पैसे के काम चला लेंगे। समण संघ में सात साल से, सात महीने से लगातार इतनी मीटिंग हुई है, एक रुपए की आवश्यकता नहीं पड़ती पब्लिक से और लगातार मीटिंग है। कल भी हम पिकनिक मनाने जा रहे हैं दिल्ली के अंदर, वहाँ सब लोग आ रहे हैं, अपना खाना लेके आएँगे, अपने अपने किराए से आएँगे, उसमें पैसे की क्या आवश्यकता है? हमने कौन सा वहाँ मंच माला माइक चाहिए? उसके बाद में जो डॉक्टर्स की मीटिंग है, सारा अपना अपना जो व्यक्ति आ रहा है वो अपना खर्चा खुद दे रहा है, अपने खाने का, पीने का, बैठने का खर्चा खुद दे रहा है, वो सक्षम है, दे सकते हैं, तो क्यों बीस लाख रुपए खर्च करना और क्यों मंच लगाना है? ये पैसे की बर्बादी है, ये समाज की बर्बादी है, पैसा तो समाज का ही है, चाहे कहीं से खर्च होता हो। इसलिए जितनी जल्दी पैसा रोक देंगे आप उनका, रुकवा देंगे, कह के रुकवा देंगे, उतनी जल्दी हमारी मुक्ति हो जाएगी, उतनी जल्दी हमारे अधिकार मिल जाएँगे। ये छोटा सा फार्मूला है, उतनी जल्दी हम इकट्ठे हो जाएँगे। तो इकट्ठे होने के दो रास्ते हैं, एक तो हम लोगों को कहें कि उनको इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है, इकट्ठे होइए, इकट्ठे होइए, और दूसरा उनको कहें कि पैसे मत दीजिए, पैसे नहीं देने से हम जल्दी इकट्ठे हो जाएँगे, हमारे अधिकार जल्दी बच जाएँगे, हमारे संविधान जल्दी बच जाएँगे, क्योंकि जिद्द है हमें बचने की और जिद्द है हमें ज़िंदा रहने की। हम अपने मकान को जलने नहीं देंगे, हम अपने मकान को बाढ़ का पानी नहीं आने देंगे, हम अपने मकान को भूकंप रोधी बनाएँगे, हम किसी भी हालत में अपने बच्चों को बचाएँगे, क्योंकि जिद्द है हमें बच्चे बचाने की। और एक ही रास्ता हमारे पास है कि हमें जिद्द है इकट्ठा होने की, संगे शक्ति, हम इकट्ठा होके मानेंगे, इकट्ठा होके रहेंगे और हमें बहुत जल्दी इकट्ठा होना है। संविधान जाए हमारे हाथ से पहले, उससे पहले इकट्ठा होना है। संविधान हमारे हाथ से चला गया और हम बाद में इकट्ठे हुए तो राजा नहीं सुनता फिर फिर तो कहता सर कलम कर दो, जो बोलेगा सर कलम हो जाएगा, फिर कोई नहीं सुनेगा, फिर आप बोल नहीं पाओगे, फिर आपको मरे हुए जानवर का मांस खाना पड़ेगा। ठीक उसी तरह जैसे पहले कहीं आकाश में चील कौवे उड़ते थे, तो जब कोई बच्चा कहता था कि देखो चाचा वहाँ चील कौवा उड़ रहा है, तो सारा गाँव भगता था उस तरफ़ कि इससे पहले कि उस मरे हुए जानवर को चील कौवे खाएँ, उससे पहले हम उसका मांस ले आए। और मांस लेके आते थे, तब उनका दो तीन दिन का खाना चलता था। मरे हुए का मांस खाते थे हमारे लोग। वो स्थिति आ जाएगी दस साल के अंदर अगर आप इकट्ठे नहीं हुए। जो जाट हैं, जाट बिखरे हुए थे, सर छोटू राम ने कहा कि अरे जाटो इकट्ठे हो जाओ, नहीं मारे जाओगे। और सिर्फ़ उस एक व्यक्ति के कहने पे सारे समझदार जाट थे, इकट्ठे हो गए। आज सत्ता किसी की भी हो, आज जाटों की सत्ता नहीं है वहाँ पर, मगर चलती उन्हीं की है, सारी उन्हीं की, सारे बिज़नेस उनके पास आ गया, सारी एजुकेशन उनके पास आ गई। इकट्ठे हो जाइए तो सब बच जाएगा, वरना घर में आपके बीस डिग्री हैं, आप कितने बड़े विद्वान हैं, कितनी जानकार हैं, कोई नहीं पूछता। अगर आपके पास में खाना नहीं, पहनना नहीं, कुछ नहीं है, तो आप जाके करना नौकरी, वही नौकरी जो टट्टी उठाने की और वही काम करना जो चमड़े काटने का और वही सुअर काटने का काम करना, इसके अलावा कोई काम आपको मिलने वाला है नहीं। और ये पूरी तैयारी है, अगर आपको बचना है, ज़िंदा रहना है तो इकट्ठा होना पड़ेगा। जिद्द है ज़िंदा रहने की और जिद्द है इकट्ठा होने की। जहाँ जहाँ जुड़े हैं वहाँ वहाँ हम जीते हैं, और जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। अब जुड़ेंगे तो अभी जीतेंगे, और अगर संविधान के बाद में जुड़ेंगे तो जीत नहीं सकते, ये ध्यान रखना। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi.
बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयं बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयं धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयं संघं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।